हेलो गाइस व्हाट्सअप क्या हालचाल। इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं POLITICAL SCIENCE की डेफिनेशन, उसकी मीनिंग, उसका नेचर और उसका स्कोप। इससे पहले कि हम वीडियो को आगे बढ़ाएँ, मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि मेरा यूट्यूब चैनल अभी बहुत छोटा है, तो ऐसे में बहुत बेहतर होगा कि आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप B L L B, five year law और बी ए जैसे कोई भी कोर्सेज कर रहे हो और आपको history, POLITICAL SCIENCE, sociology, computer के बेसिक, रिटन स्टेटमेंट, इंग्लिश वगैरह के जो रिटर्न पोर्शन होता है, रिटर्न स्टेटमेंट एक एग्जांपल था, इस तरह के टॉपिक्स पर अगर आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम होती है, आप अपने टॉपिक का नाम कमेंट बॉक्स पे लिख दो, मैं उस पर वीडियो जल्दी से जल्दी बना दूँगा एक दो दिन के अंदर अंदर। तो ऐसे में आपका भी फ़ायदा हो जाएगा। प्लस मुझे सपोर्ट करने के लिए आपको बस कुछ नहीं करना है, फ्री में बस लाइक कर सकते हो वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और बाकी मैं टॉपिक को समझाते समय जो मैं बोल रहा हूँ वो सब आपके सामने लिख के भी आता रहेगा, जिससे आपको समझने में आसानी होगी। साथ ही साथ अगर हो सकेगा तो मैं कुछ फ़ोटोज़ और वीडियोज़ भी बीच-बीच में डाल दिया करूँगा, जिससे आपको जो है चीज़ को समझने में और उसको याद रखने में ज़्यादा आसानी हो। तो शुरू करते हैं हम लोग टॉपिक को। सबसे पहले हम जो है POLITICAL SCIENCE का इंट्रोडक्टरी बहुत ही बेसिक मीनिंग समझने की कोशिश करेंगे। तो बेसिकली जो टर्म है पॉलिटी, पॉलिटिक्स और पॉलिटिकल, ये एक ग्रीक वर्ड से डिराइव किए गए हैं, पॉलिश जो कि वर्ड था, और वो वर्ड का मीनिंग होता था ग्रीक सिटी स्टेट। ठीक है, ये पॉइंट आपको याद रखना है, आंसर में आप लिखोगे तो बहुत फ़ायदा होगा कि पॉलिटी, पॉलिटिक्स और पॉलिटिकल ये जो टर्म है वो डिराइव किए गए हैं ग्रीक वर्ड पॉलिश से, जिसका कि एशियन टाइम में मतलब होता था ग्रीक सिटी स्टेट। ग्रीक मतलब कि ग्रीक का समय, एक टाइम, टाइम पीरियड है ये, उस समय के सिटी स्टेट को डिनोट करने के लिए पोलिस शब्द का यूज़ किया जाता था, एच नहीं है उसमें। ठीक है, अब बात करते हैं हम इसके कुछ बेसिक डेफिनेशंस की। डेफिनेशंस आपको अपने आंसर में पॉसिबली लिखनी ही लिखनी है, छोटी डेफिनेशंस हैं, ज़्यादा टिपिकल नहीं है, और साथ ही साथ जिसकी ये डेफिनेशन है उसका नाम भी आप लिखोगे तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा। तो पहली डेफिनेशन है POLITICAL SCIENCE begins and end with state, जो कि गार्नर ने दी थी। सिंपल सी डेफिनेशन है, इसका मतलब यही कि जो POLITICAL SCIENCE सब्जेक्ट है वो शुरू और ख़त्म स्टेट से ही होता है। मतलब कि स्टेट जो होता है, यानी कि एक तरीके से आप समझ लो, अभी के लिए समझ लो एक कंट्री। वैसे एक्चुअल स्टेट का मीनिंग यहाँ पे पॉलिटिकल बॉडी से है, बट आप बेसिक बेसिक समझ सकते हो कि कंट्री। तो मतलब कि एक कंट्री के अराउंड ही POLITICAL SCIENCE के जो सारे कॉन्सेप्ट हैं वो रिवॉल्व करते रहते हैं। तरह तरह के भिन्न भिन्न प्रकार के जो भी कॉन्सेप्ट आप पढ़ते हो POLITICAL SCIENCE में, वो कहीं ना कहीं एक स्टेट, एक पॉलिटिकल बॉडी या फिर कहें कंट्री के अराउंड ही रिवॉल्व करते रहते हैं। ये गार्नर की डेफिनेशन से वो कहना चाहते हैं। और दूसरी डेफिनेशन है POLITICAL SCIENCE deals with the government, ये स्टीफन लिकॉ-, लिकॉक की है। ये भी डेफिनेशन एकदम सिंपल ही है कि भाई किसी भी स्टेट में पॉलिटिकल बॉडी में कोई ना कोई गवर्नमेंट होती है जो कि वहाँ की सोसाइटी को मैनेज करने के लिए चाहिए होती है, और POLITICAL SCIENCE उस गवर्नमेंट, उसकी फंक्शनिंग वगैरह वगैरह हर चीज़ से रिलेटेड जो भी स्टडी होती है उसी को POLITICAL SCIENCE कहते हैं। इतना सिंपल है।
तीसरी Definition कैसे लिख सकते हो आप, POLITICAL SCIENCE is the study of shaping and sharing of power, है ना। मतलब कि जो पावर होती है, यानी कि बेसिकली वो गवर्नमेंट को ही कह रहे हैं एक तरीके से, जो गवर्नमेंट के पास पावर होती है किसी पॉलिटिकल बॉडी में, उसको किस तरीके से शेप किया जाता है, उसको फिर किस तरीके से शेयर किया जाता है, इसी की स्टडी को POLITICAL SCIENCE कहते हैं। ये हाशवेल ने कहा था, ठीक है। तो ये तीन Definition बहुत छोटी हैं और टू द पॉइंट है, आप इनको एग्जाम में लिख सकते हो। अब बात करते हैं इसकी Definition की, जो कि कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए ज़रूरत है। ये किसी सोशल, सॉरी, सोशोलॉजिस्ट की, ये किसी थिंकर की नहीं है, पर ये आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर करने में बहुत मदद करेगी कि आखिर POLITICAL SCIENCE है क्या। तो ये रही वो Definition। In general the branch of knowledge that deals with the study of state and system of government, which means the scientific analysis of political activity and behaviour is known as POLITICAL SCIENCE। बहुत ही आसान सी Definition है। इसका, इस Definition में लिखा है कि वो ब्रांच ऑफ नॉलेज जो कि, अ, डील करती है स्टेट की स्टडी से और सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट की स्टडी से, जिसका मतलब हुआ कि साइंटिफिक एनालिसिस पॉलिटिकल एक्टिविटी और बिहेवियर, उसी को कहते हैं POLITICAL SCIENCE। यानी कि अगर आप स्टेट और सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट की स्टडी कर रहे हो, उसका एक तरीके से ये मतलब होता है कि आप साइंटिफिक एनालिसिस कर रहे हो, याद रखना साइंटिफिक एनालिसिस कर रहे हो पॉलिटिकल एक्टिविटी और पॉलिटिकल बिहेवियर की, जो कि उस पॉलिटिकल बॉडी या स्टेट में हो रही है, और इसी को POLITICAL SCIENCE कहते हैं। ये Definition किसी थिंकर की नहीं है, बट आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करने में बहुत मदद करेगी, ठीक है। तो अब हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक के ऊपर, जो कि है scope of POLITICAL SCIENCE। Scope of POLITICAL SCIENCE आप पॉइंट वाइज मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ, आप इसके अंदर थोड़ा एक्सप्लेनेशन अपने से ऐड कर सकते हो, बहुत ही आसान है ये वाला टॉपिक भी। तो POLITICAL SCIENCE सबसे ऊपर लिख दे रहा हूँ मैं, it deals with the study of dash. किस किस चीज़ों की स्टडी से POLITICAL SCIENCE डील करता है। पहला स्टेट और गवर्नमेंट। अब जो आप स्टेट एंड गवर्नमेंट से बेसिक नॉलेज रखते हो अभी के लिए आप वही समझो, स्टेट एंड गवर्नमेंट। दूसरे पे एसोसिएशंस एंड इंस्टीट्यूशन, किसी भी, अ, स्टेट के अंदर जो है आपको तरह-तरह के एसोसिएशन और इंस्टीट्यूशन मिल जाते हैं, उनकी स्टडी से भी POLITICAL SCIENCE डील करता है। तीसरा नेशनल एंड इंटरनेशनल इश्यूज, तरह-तरह के नेशनल इश्यूज होते रहते हैं, जैसे अभी किसान आंदोलन बहुत चल रहा था, और इंटरनेशनल इश्यूज भी होते रहते हैं। अभी कोरोना वायरस का इंटरनेशनल कि भाई किस कौन सा देश चाइना जिम्मेदार है कि नहीं, ये वो फलाना ढिमका, तरह तरह के इंटरनेशनल इश्यूज, इन सब की स्टडी भी POLITICAL SCIENCE के अंदर ही आती है। और ये भी बहुत अच्छा पॉइंट है, past present and future development of a state. ये बहुत अच्छा पॉइंट मुझको लगता है हमेशा कि भाई इसमें मतलब बहुत सार है POLITICAL SCIENCE का कि किसी भी स्टेट की पास्ट, प्रेजेंट और साथ ही साथ फ्यूचर डेवलपमेंट, तीनों चीज़ों की स्टडी को POLITICAL SCIENCE कहते हैं। ये बहुत ही प्यारी डेफिने मतलब, स्कोप ऑफ POLITICAL SCIENCE में अगर आप इसे लिखोगे तो बहुत ही प्यारा हो जाएगा आपका आंसर। जो पांचवा पॉइंट है वो है कॉन्सेप्ट ऑफ पावर। भाई कॉन्सेप्ट ऑफ पावर या फिर कह सकते हो एक तरीके से गवर्नमेंट की study, but concept of power थोड़ा सा मतलब कि ये फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को वो पॉइंट आउट करता हुआ लगता है। कॉन्सेप्ट ऑफ पावर अगर किसी देश में जो गवर्नमेंट का फॉर्म है पार्लियामेंट्री है, कहीं पे, अ, कोई और प्रेसिडेंशियल है, तो कॉन्सेप्ट ऑफ पावर हर जगह अलग हो जाता है। तो कॉन्सेप्ट ऑफ पावर स्पेसिफिकली उस चीज़ को डिनोट करता है जो कि अगेन बहुत ही ईजी सा पॉइंट है। फिर अगला पॉइंट है adjustment of an individual with, with the state. इसका मतलब ये कि किस तरीके से एक इंडिविजुअल जो है, आप हो गए, मैं हो गए, एक स्टेट के साथ, एक पॉलिटिकल बॉडी के साथ, एक गवर्नमेंट के साथ उसकी पॉलिसीज़ की वजह से इफेक्ट होकर के, लॉज की वजह से इफेक्ट होकर के किस तरीके से एडजस्टमेंट करता है अपनी सोसाइटी के अंदर, ठीक है। इस पॉइंट का यही मतलब है। फिर अगला पॉइंट है पॉलिटिकल डायनामिक्स। इस पॉइंट को थोड़ा एक्सप्लेन, अ, मतलब अगर आप समझ गए पॉलिटिकल डायनामिक्स से तो भाई क्या ही कहने, बट अगर आप नहीं समझे तो थोड़ा फर्दर आगे हम लेक्चर्स करेंगे तो अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि पॉलिटिकल डायनामिक्स से यहाँ डिनोट होने क्या वाला है। और एक और पॉइंट है वो है international relation, laws and organisation. ये भी कुछ हद तक इंटरनेशनल इश्यूज़ के अंदर ही आता है, बट अगेन ये कुछ नए वर्ड से है, तो थोड़ा ज़्यादा स्पेसिफिक है। International relation, laws and organisation, जो इंटरनेशनल रिलेशन होते हैं देशों के बीच, जैसे इंडिया चाइना में अभी बवाल हुआ जिसकी वजह से ऐप्स बैन हो गए, पबजी बैन हो गया। और इंटरनेशनल लॉज जो होते हैं उनसे भी आए दिन जो है प्रॉब्लम्स हो जाती है समुद्र सीमा को लेकर के। अभी मैं हाल ही में पढ़ रहा था तो मैं ऐसे एग्जांपल दे रहा हूँ, कभी-कभी हो जाता है समुद्र सीमा, सीमा किसी देश की कहाँ तक है, आपकी कहाँ तक है, इसको लेकर भी अक्सर बवाल जो है वो होते रहते हैं। और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, भाई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से तो आप लोग समझ ही गए होंगे, यूएनओ की बात हो रही है और भी जो अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्हीं की बात हो रही है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आप स्कोप ऑफ POLITICAL SCIENCE में लिख सकते हो, उनको थोड़ा बहुत आप एक दो लाइन में एक्सप्लेन कर दो, ठीक है। फिर अगला जो हमारा टॉपिक है कि नेचर ऑफ POLITICAL SCIENCE, जो हमारा वीडियो का लास्ट टॉपिक होगा। और नेचर ऑफ POLITICAL SCIENCE में सबसे पहला पॉइंट यही है कि it is a social science. This means that it is concerned with the relation between human beings and their society. Simple है, ये जो POLITICAL SCIENCE है वो सोशल साइंस है, इस वजह से ये कंसर्न्ड है ह्यूमन बींग्स और उनकी सोसाइटी, अ, के बीच होने वाली रिलेशन से, ठीक है। Concerned with relation between human beings and their society. अगला पॉइंट है पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स क्योंकि हमने अब, अ, मतलब कि अगर स्कोप में देखें तो पॉलिटिक्स भी और पॉलिटिकल एक्टिविटी भी, पॉलिटिकल बिहेवियर, सब कुछ जो है POLITICAL SCIENCE की स्टडी के अंदर आता है। तो इस वजह से अगला पॉइंट जो है हमारा वो है politics is not only a mere institution of government but also mechanism for achieving societal goals. ये भी आप नेचर में मेंशन कर सकते हो क्योंकि पॉलिटिक्स जो है वो केवल एक मियर इंस्टीट्यूशन ऑफ गवर्नेंस ही नहीं है कि जिससे किसी स्टेट या पॉलिटिकल बॉडी को जो गवर्न किया जाए, बल्कि एक मैकेनिज्म भी प्रोवाइड करता है पॉलिटिक्स, जिसकी वजह से सोसाइटल गोल्स तरह तरह के जो हम सोसाइटी में चेंजेस चाहते हैं वो भी पॉलिटिक्स की वजह से कहीं काफ़ी हद तक मुमकिन हो पाते हैं। पॉलिटिक्स कहीं ना कहीं सोसाइटल गोल्स को कंप्लीट करने में मदद करती ही है। अगला जो पॉइंट है हमारा वो है it also includes the study of political organisation, जैसे मैंने दिया यूएनओ एक एग्जांपल, पॉलिटिकल प्रोसेसेस, कई तरीके के पॉलिटिकल प्रोसेस होते हैं जो कि आप POLITICAL SCIENCE में आगे चल कर के पढ़ोगे, और पॉलिटिकल फंक्शन। पॉलिटिकल फंक्शन में तो आपको आइडिया होगा ही कि तरह तरह के जो गवर्नमेंट फंक्शन होते ही हैं, protect the law, provide facilities to the public वगैरह वगैरह। तो इसकी भी स्टडी इस चीज़ में POLITICAL SCIENCE की स्टडी में इंक्लूडेड होती है। फिर अगला पॉइंट है public polity, national politics, international relation etcetera all are studied into under POLITICAL SCIENCE। जितने भी पब्लिक पॉलिटी है, पब्लिक के मैटर्स वगैरह होते हैं, जितने भी पब्लिक इश्यूज होते हैं, नेशनल पॉलिटिक्स तो भाई आप आए दिन न्यूज़ में देखते हो, इंटरनेशनल रिलेशन इंडिया चाइना है ना, etcetera all are studies under POLITICAL SCIENCE। It also studies comparative politics by examining the politics और political conditions of various countries और स्टेट। हाँ, जाहिर सी बात है, POLITICAL SCIENCE की मदद से ही हम जो है पॉलिटिकल कंडीशन और पॉलिटिक्स अलग-अलग देशों की कंपेयर कर पाते हैं। इसमें आप एक, इसको समझने के लिए आप ऐसे भी कर सकते हो कि इंडिया कंपैरिजन हमेशा जो अमेरिका से किया जाता है कि वहाँ की पॉलिटिकल कंडीशंस और पॉलिटिक्स किस तरीके से काम करती है। इससे क्या होता है कि एक डेवलपिंग कंट्री के लिए काफ़ी आसान हो जाता है POLITICAL SCIENCE की कंपैरेटिव पॉलिटिक्स स्टडी से कि हमें कहाँ कहाँ कमी है और कहाँ कहाँ काम करना बाकी है ताकि हम अमेरिका जैसा एक डेवलप्ड देश बन सके। तो इसमें भी काफ़ी हद तक जो है POLITICAL SCIENCE हमें मदद प्रोवाइड करता है। तो अगर आपको किसी भी टॉपिक में कोई डाउट है तो ज़रूर आप comment में कर सकते हो क्वेश्चन, और मैं आपको कोशिश करूँगा कि वो आपका डाउट क्लियर हो जाए। बाकी आप रिवाइंड करके lecture भी देख सकते हो। और फिर आखिरी में मैं फिर से कहूँगा कि आपको किसी भी टॉपिक पे डाउट होता है तो अभी तो हम बेसिक पे चल रहे हैं, तो आप एकदम बे आगे का मत पूछ लेना, ठीक है। पर बेसिक्स में अगर आप किसी भी सब्जेक्ट में जो सोशोलॉजी, हिस्ट्री और POLITICAL SCIENCE, कंप्यूटर का बेसिक्स, इंग्लिश का जो रिटन थिंग्स होती है और भी कुछ बेसिक्स में अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो आप ज़रूर comment में लिखो, उस पर एक दो दिन में वीडियो आ जाएगी। अगर comment में ही मैं मतलब आपको एक्सप्लेन कर सकूँगा कि भाई आपका डाउट का क्या सोल्यूशन है तो मैं आपको वहीं पर कर दूँगा। बाकी वीडियो चौदह पंद्रह मिनट की तो हो ही गई होगी। तो बस यार वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। पसंद आई हो तो लाइक कर देना यार और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you very much.